तो दोस्तों कैसे हो, स्वागत है आपका Techno Akhilesh ji के इस वीडियो में। इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ हिस्ट्री को और बारीकी से समझने के लिए हर एक टॉपिक टॉपिक बाय टॉपिक इसको समझाएंगे और डिटेल से ले जाएंगे। चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक बार और ध्यान दीजिए, एक बात और ध्यान दीजिए, यहाँ पे जो मैं थंबनेल पर लगाया है UPSC SSC GD, ये उन लोगों के लिए है स्पेशलिस्ट है। और देखिए यहाँ पे मैं थंबनेल पर लगाया है चार भाई बहनों जो आईएएस और आईपीएस बने थे, ये लोग कितने नसीब वाले हैं। चलिए दोस्तों देर न करते हुए अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों मेरा यहाँ पे देखे पहला मैं इसको बांट दिया हूँ, जो विश्व आधुनिक विश्व इतिहास है इसको मैं डिवाइड किया है, ठीक है। चलो देखते हैं किस प्रकार इसको डिवाइड किया है, आपने आप लोग समझने के लिए सुविधा के लिए इसको और बारीकी से समझा रहे हैं। आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों देखते हैं। पहला मेरा यहाँ पे है एक, यहाँ पे देखिए पहले ये कह रहा है चौदहवीं से सोलहवीं सदी के बीच में क्या क्या हुआ, तो उसके बारे में टॉपिक बाई टॉपिक मैंने यहाँ बांट दिया है। इसको मैं तीन टॉपिक में बांट दिया, इसको समझने के लिए सबसे आसान तरीका यही है, बेहतरीन। यहाँ पे देखिए पुनर्जागरण काल, यह आधुनिक विश्व इतिहास प्रस्थान बिंदु है। यहाँ से आपको मिलेगा आधुनिक विश्व प्रस्थान बिंदु, इस विश्व के इतिहास के बारे में जो प्रस्थान बिंदु जो जड़ है वहाँ यहाँ से मिलेगा। और उसके आगे मैंने बांट दिया यहाँ पे देखिए ये धर्म सुधार आंदोलन, यानी ईसाई धर्म के मध्यकाल स्वरूप की समाप्ति, यहाँ पे ये भी एक टॉपिक हो गया इसका। और यहाँ पे देखिए अगला क्या रहा है, भौगोलिक खोज अभियान, नवीन देशों का जलमार्गों की खोज, इसमें हुआ था जलमार्गों की खोज, जो अंग्रेजों व्यापारियों करते थे, जलमार्ग से जो व्यापार करते थे, एक देश से दूसरे देश ले आते थे, उस जलमार्गों का खोज हुआ था। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये देखिए ये कह रहा है सत्रह सौ पचास ईस्वी से उन्नीस सौ ईस्वी तक को ये इसमें आता है कौन कौन से, तो औद्योगिक क्रांति। औद्योगिक क्रांति का मतलब यहाँ पर हो जाएगा इंग्लैंड से प्रारंभ अन्य देशों के प्रसार। प्रसार माने औद्योगिक क्रांति, जिसने भी क्रांति हुई इंग्लैंड से पहले प्रारंभ हुआ और अन्य देश में भी औद्योगिक क्रांति हुआ। इसके बारे में इसके इस, इस टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे। और देखिए अगले इसी टॉपिक में बांट दिए हैं अमेरिकी क्रांति, जो सत्रह छिहत्तर से तिरासी ईस्वी तक के बीच में आता है अमेरिकी क्रांति।
और यहाँ पे देखिए तो देख लीजिए, ये देखिए मैंने बताया अमेरिकी क्रांति जो सत्रह छिहत्तर छिहत्तर से तिरासी ईस्वी तक को आ, इसमें आता है विश्व के प्रथम आधुनिक गणतंत्र की स्थापना। इसमें आता है विश्व के प्रथम आधुनिक गणतंत्र, इसमें गणतंत्र की स्थापना के बारे में बता रहा है अमेरिकी क्रांति के बारे में, ठीक है। अगर हम मेरे टॉपिक देखते हैं क्या कर रहा है, फ्रांसीसी क्रांति ये कब हुआ था? सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। ये मानव अधिकारों का घोषणा करता है, इसमें मानव के अधिकारों के बारे में बताता है, इसमें मानव के अधिकारों के बारे में जितने भी उसके अधिकार है उसके बारे में सब डिटेल बताता है, ठीक है। चलिए दोस्तों उसके बाद आगे देखते हैं। एक कर रहा है कि एक कर रहा है, देखिए अभी मेरे सिस्टम काम नहीं कर रहा है। देखिए एक कर रहा है राष्ट्रवाद का उभार, उभार यानी इसका मतलब होगा जर्मनी और इटली का एकीकरण कब हुआ था? अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। जर्मनी और इटली का एकीकरण कब हुआ था? अठारह सौ सत्तर ईस्वी में। इस प्रकार आप लोग का हर एक बाई टॉपिक बाई टॉपिक यहाँ पे वीडियो आता रहेगा। हर एक टॉपिक पे मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, हर एक बारीकी से ले जाने वाला हूँ। आप लोग जैसे ये देख रहे हैं, इस सब के बारे में मैं वीडियो बना रहा हूँ, सब के बारे में, हर एक टॉपिक के बारे में यहाँ पे वीडियो बनाने वाला हूँ। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं, आगे के वीडियो की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए एक आ रहा है उन्नीस सौ ईस्वी से उन्नीस सौ पचास ईस्वी को कहते हैं क्या। चलिए दोस्तों मैं आगे इसके बारे में बताने वाला हूँ। ये कर रहा है, ये तो आप समझ देख लिए, देख रहे हैं आप तो देखते ही पता चल जा रहा होगा उन्नीस सौ ईस्वी से लेके उन्नीस सौ पचास ईस्वी के बीच में क्या क्या हुआ था। तो यहाँ पे प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ चौदह से लेके उन्नीस सौ अट्ठारह ईस्वी तक ये प्रथम विश्व युद्ध हुआ था। ये ये बीस प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध और तृतीय विश्व युद्ध है, इस पर मैं स्पेशल वीडियो बनाने वाला हूँ, इसको आप ज़रूर देखिएगा। अभी मैं इसके बारे में अभी नई स्टडी किया हूँ, स्टडी करूँगा तो इसके बारे में वीडियो बनाऊँगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे देखिए पेरिस की संधि, पेरिस संधि कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। पेरिस की संधि कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। आप लोग दोहराते रहिएगा, आप लोग को याद ऐसे भी हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे राष्ट्र संघ, राष्ट्र संघ का मतलब होता है कि यहाँ पे स्थापना, यहाँ पे देखिए राष्ट्र संघ का मतलब यहाँ पे स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ बीस ईस्वी में। यहाँ पे देखिए रूसी क्रांति, रूसी क्रांति कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। रूसी क्रांति कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में। विश्व के प्रथम समाजवाद और राज्य की स्थापना इसी में, इसी में हुआ था। विश्व के प्रथम समाजवादी राज्य की स्थापना किसमें होता है? रूसी क्रांति में हुआ था। आगे देखते हैं आगे एक आ रहा है दो, दो, दो विश्व युद्ध के मध्य यूरोप वाइमर गणतंत्र एवं नाजीवाद का जर्मनी कर रहा है, नाजीवाद का जर्मनी, नाजीवाद का उदय यानी जर्मनी में हुआ था, नाजीवाद का उदय जर्मनी में हुआ था। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या क्या, क्या कर रहा है। देखिए इसके बाद आया फ्रांसीवाद। फ्रांसीवाद कहाँ पर शुरू हुआ था? इटली में। इटली में स्पेन का गृह युद्ध, स्पेन में पता है क्या हुआ था? गृह युद्ध हुआ था उसमें स्पेन में। वहाँ से क्या करते थे लो, लोगों ने वहाँ पे आपस में घर घर जाकर घर घर लड़ते थे लोग। यहाँ पे देखिए अब ये कह रहा है, इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ठीक। नहीं ये वाला जो द्वितीय विश्व युद्ध के बारे में बता रहा है, यह उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी से पैंतालीस ईस्वी तक द्वितीय युद्ध ये हुआ था। और इसमें संपूर्ण युद्ध द्वितीय युद्ध इस टॉपिक में आएगा आप लोग को। जितना भी युद्ध हुआ है सारे युद्ध इसी टॉपिक में आप लोगों को मैं वीडियो इसके बारे में बना रहा हूँ। जितने युद्ध से संबंधित क्वेश्चन है सारे के सारे एक स्पेशल मैं उसके वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। और इतिहास इसमें आएगा, इतिहास इतिहास का सर्वाधिक भयावह युद्ध इसी में होता है। इतिहास के सर्वाधिक भयावह युद्ध किसमें होता है? द्वितीय युद्ध विश्व युद्ध के अंतर में हुआ था। शांति स्थापना का नवीन प्रयास इसी में हुआ था। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं आगे कौन सा टॉपिक आ रहा है। चलिए दोस्तों देखिए आगे, आगे मेरा अगला टॉपिक है ऐतिहासिक स्रोत। इसको भी मैंने बांट दिया है। ऐतिहासिक स्रोत को हर एक, मैं बताया ना, हर एक टॉपिक को ऐसे बांट देंगे तो आप लोग को पढ़ने में सुविधा होगी और हर एक उस टॉपिक पर आप लोग को बारीकी से बारीक, बेहतरीन से बेहतरीन आप लोग को एक पॉइंट भी नहीं छूटने देंगे। सारे के सारे पॉइंट मैं ढूंढ के कहीं से न कहीं से लाऊंगा और उसके लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। चलिए देखिए अब इसको कितने भागों में बांटा है, पांच भागों में मैंने बांट दिया है। पहला है यहाँ पे देखिए, पहला बांट दिया है पुरातात्विक स्रोत, दूसरा है सिक-, सिक्के और तीसरा है अभिलेख। और देखिए यहाँ पे अभिलेख के बारे में आप तो जान गए। उसके बाद साहित्य स्रोत, ये साहित्य स्रोत किसे बांटा है, विदेशी विवरण इसी में मिलता है। तो देखिए पहले मैं दो टॉपिक पर इसमें मैं अभी तत्काल में बनाया दो टॉपिक है, अगर नहीं तीन टॉप, दो टॉपिक अभी कितने टॉपिक बाकी है, तीन टॉपिक अभी बाकी है। तीन टॉपिक मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को इसके प्रमोट करवा दूंगा, अपलोड करवा दूंगा वीडियो को, ठीक है। चलिए देखते हैं ये क्या करा इस, इसमें करा पश्चिमोत्तर, पश्च-, पश्चिमोत्तर भारत में हुए उत्खननों से ऐसे नगरों का पता चलता है जिसका स्थापना लगभग 2500 ईसा पूर्व में हुई थी, ठीक है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे कर रहा है रेडियो कार्बन डेट, डेटिंग।
देखिए तो यहाँ मैंने यहाँ बताया था कि जो ये है रेडियो कार्बन डेटिंग एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा यह पता लगाया जाता है कि कोई वस्तु किस काल से संबंधित है। जैसे एग्जाम्पल में मैं आप लोगों को समझा दे रहा हूँ, जो राजस्थान और कश्मीर में कृषि का प्रचलन लगभग सात हज़ार से छः हज़ार ईसा पूर्व में भी था। तो ये किससे पता चलता है? कार्बन डेटिंग विधि से पता चलता है। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे अगला मेरा क्या कर रहा है, ये कर रहा है कि पौधों के अवशेषों का परीक्षण कर विशेषण विशेषतः परागों के विश्लेषण के द्वारा जलवायु और वनस्पति के इतिहास का जानकारी मिलता है। किसके द्वारा? तो परागों, परागों के द्वारा जलवायु और विशेषणों के वनस्पति का इतिहास की जानकारी मिलता है। ठीक है, अगर देखिए यहाँ पर कह रहा है सिक्कों के अध्ययन को मुद्रा शास्त्र या नियमो न्यूमिस्मेटिक्स न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। ठीक है, और यहाँ पे देखिए अगला कह रहा है जिन सिक्कों और मुद्राओं पर कोई लेख नहीं होता, कोई लेख नहीं होता था, केवल आकृति बनी आकृतियाँ विद्यमान होती थी, उन्हें उन्हें क्या कहते हैं? पंचमार्क या आहत सिक्के कहा जाता था। और यहाँ पे देखिए भारत में सर्वाधिक सिक्के मौर्योत्तर काल के मिले, जो विशेषतः सिक्के शीशे प्रो, प्रोटीन तांबे कांसे चांदी और सोने से निर्मित हैं। इसमें सर्वाधिक मौर्योत्तर काल में सिक्के मिले थे कौन? ये वाला यहाँ पे देख लिए आप लोग। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, अब देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि ये कर रहा है जो गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के जारी किए, जबकि सर्वाधिक सोने के सिक्के कुषाण काल शासकों ने जारी किए। सातवाहन शासकों ने सर्वाधिक शीशे के सिक्के जारी किए। इसमें तो आप लोगों को मालूम चल गया होगा कि कौन शासक वंश सर्वाधिक कौन से सिक्के जारी किए। ये तो आप लोग इसके और बेहतरीन, अभी तो मैं अभी स्टार्टिंग किया हूँ, अभी कहीं अभी शुरुआत में इसका हर एक टॉपिक बाई टॉपिक लाएंगे ना वीडियो, तो हर एक का निचोड़ लाएंगे, सारा का डिटेल लाएंगे। चलिए दोस्तों मेरा यहाँ ही वीडियो ख़त्म होता है, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।